मुख्यमत्री पुशकर सिंग धामी शनिवार को अपने एक दिवसी दौरे पर जनपन मुख्याले पौड़ी पहुँचे जहां उन्होंने 800 करोड धनराशे की योजनाओ का शलान्यास और लोकारपन किया वहीं योजनाओ का शलान्यास करते हुए सियम धामी ने कहा कि पौड़ी के विकास के लिए 800 करोड रुपे की ये योजनाओ मील का पत्थर सापित होंगी इसी करम में सियम धामी ने शहीद राइफल मैन जस्वंत सिंग और देश के प्रथम सीडियस सरगे Vipन रावत की मूर्ती का नावरण करते हुए रांसी स्टेडियम का नाम बदल कर शहीद जस्वंत सिंग के नाम पर रखा महीं मूर्ती अनावरन के दौरान सियम धामी ने कहा कि पौरी की भूमी वीरों की भूमी है जिसने कई वीर सपूत को जर्म दिया है मुक्य मंतरी पुषकर सिंग धामी ने यूनिफॉर्म सिविल कोड को कैबिनेट में पास होने के बाद विदान सभा में रखने की बात कही उन्होंने कहा कि जल्द ही उत्रखन देश का पहला राज्चे होगा जहां समान नागरिक सहिता लागू की जाएगी पौरी से संबादाता मुकेश पच्छेती की रिपोर्ट आज साड़े आठ सो परूर से भी ज्यादा यूजनाओं का लुकारपन और से लानियास हुआ है पौरी जनपत के विकास में एक नयाद है इससे लिखा जाएगा विकास आगे बढ़ेगा तेजी से यहां की चीजें आगे बढ़ेंगी और दो आज बहुत इतिहासी काम हुए है जिनोंने भारत माता की अच्छा के लिए हमीसा अने को लगा है अपने को लगा है अपने को पड़ा हमारा यहां का तिरंगा थाच आज यहां स्तापित वाख और जो पहले हमारे सीजेस तेजी नों की अधनावरी चीजिए आज का दिन हमारे लेगे